हेलो आल, नमस्कार, आज हम लोग देखेंगे, एल्थ पास होने के बाद आप अपना कैरियर इस चीज में बना सकते हैं अगर आप IT इंडस्ट्री की बात करें, देली की, मुंबई की, बैंगलोर, कलकर्टा या इंडिया से बाहर, गल्थ कंत्री, एरोपियन कंत्री तो यह आप फाइब कोर्से हैं जिसका बहुत ज़्यादा ओफोर्चिनिटी एंड दिमांड है 2020 और आने वाले एर्स में अगर आप किसी बैंकिंग इंडस्ट्री में, IT सेक्टर में, BPO में, या किसी भी अधर डिपार्टमेंट में, क्म्यूटर टेक्नोलजी में, नेट्वोकिंग टेक्नोलजी में, सॉफ्टर डेवलाप्मेंट में, अगर आपको जॉब करना है तो यह फाइब कोर्से आते हैं इंडिया में, in fact, अबराड में भी, अगर आप देखो तो यह जो कोर्से हैं, like, example of this, Diploma in Cyber Security, यह बहुत ज़्यादा, आज के डेट में, popular कोर्स है, अज के डेट में, मतलब एक अच्छी salary, एक अच्छा designation, एक अच्छा career, प्लान कर सकते हैं, उसके बाद आता है, यह Diploma in Information Security, इसका भी बहुत opportunity है, number two पे आता है, अगर software development किसी भी company में, as a software developer, as a software engineer, as a software support manager, as a software administrator, अगर आपको job करना है, तो यह आप Diploma का कोर्स कर सकते हो, अगर आप यह देखिए, Diploma in Hardware and Networking, जिसका बहुत strong scope है, इंडिया में, और इंडिया से बाहर, hardware में CompTIA के A plus and N plus आ जाते हैं, networking में, Cisco, Microsoft, Radar, TC Council, यह सारा technologies आ जाता है, अगर आप Information Security की बात करें, तो Information Security में, EC Council के सारे courses cover होते हैं, like ethical hacking, network penetration testing, web application penetration testing, तो यह सारा, means computer forensic, computer investigation, computer security, server security, यह सारे इसी में आ जाएंगे, यह just small information तार top 5 courses, जो इंडिया में अभी चल रहे हैं, और आने वाले future में, जिसका बहुत ज़्यादा future bright होगा, thank you and all the best for your career,